Hey guys, welcome back to my youtube channel BAMS Gyan. तो आज हमको स्टडी करना है रोग निदान का सेकंड चैप्टर, जो कि हमारा व्याधि विज्ञानम अध्याय है, ठीक है। तो आज हम इसका पहला पॉइंट कंप्लीट करेंगे, जिसमें Definition देखेंगे व्याधि की, व्याधि का पर्याय और Classification of Vyadhi, ठीक है। तो definition, synonyms and classification of Vyadhi, ये टॉपिक पहला हम आज कंप्लीट करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं व्याधि विज्ञानम। तो यहाँ पे हमारा व्याधि विज्ञानम जो कि अध्याय दो है, निदान, रोग निदान एवं विकृति विज्ञान का, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं व्याधि शब्द की निष्पत्ति। व्याधि शब्द की निष्पत्ति तो वी आंग पूर्वक धा धातु में क्यों व वैध ताड़ने धातु से व्याधि शब्द की निष्पत्ति होती है, ठीक है। वी आंग पूर्वक धा धातु में क्यों व वैध ताड़ने धातु से व्याधि शब्द की निष्पत्ति होती है। तो ये हो गया व्याधि शब्द की निष्पत्ति। अब हम देखते हैं व्युत्पत्ति, ठीक है। तो इसके लिए आचार्य चक्रपाणि ने टीका दी है चरक चिकित्सा स्थान अध्याय एक में, वो है कि विविधम दुखम विविधम दुखम आधात इति व्याधि, अर्थात जो विभिन्न प्रकार के दुखों को धार दुखों का धारण करावे या मतलब देह या मन में रुजा या व्यथा उत्पन्न करे, वह व्याधि कहलाती है, ठीक है। तो व्याधि वो होती है जो विविध प्रकार के दुखों को धारण करावे और देह मतलब शरीर और मन में रुजा मतलब दर्द, पेन या व्यथा, कोई परेशानी उत्पन्न करे, उसे हम व्याधि कहते हैं, ठीक है। तो उत्पत्ति होगी व्याधि की। अब हम देखते हैं Vyadhi ki paribhasa, परिभाषा या Definition of vyadhi. इसके लिए श्लोक दिया गया है, आचार्य आचार्य सुश्रुत ने श्लोक दिया है, वर्णन किया है सूत स्थान अध्याय एक में, जो कि है अस्मिन् शास्त्रे पंच महाभूत शरीरी समवाय पुरुष इति उच्यते तद दुखा संयोगा व्याधाय उच्यन्ते, ठीक है। एक बार फिर से बोलता हूँ, अस्मिन् शास्त्रे पंच महाभूत शरीरी समवाय पुरुष इति उच्यते तद दुख संयोगा व्याधय उच्यन्ते, ठीक। मतलब इसका जो अर्थ हुआ है यहाँ पे कि पंच महाभूत व आत्मा के संयोग से पुरुष बना है। ये तो हम जानते हैं कि पंच महाभूत और आत्मा के संयोग से पुरुष बनता है, और या पंच महाभूत का अर्थ शरीर की समस्त इंद्रियाँ उनके अधिष्ठान व सभी अंग प्रत्यंग होते हैं। और यहाँ पे जो पंच महाभूत आया है उसका अर्थ हम शरीर की समस्त इंद्रियों से ले सकते हैं, एकादश इंद्रियों से और उनके अधिष्ठान से जहाँ जहाँ वो रहते हैं, तथा सभी अंग प्रत्यंग जितने भी ऑर्गन्स हैं बॉडी में वो सारे हम पंच महाभूत से ले सकते हैं या पंच महाभूत का अर्थ मान सकते हैं उसे। ठीक है, और यही पंच महाभूत या आत्मा या कह सकते हैं अवयवों या अंग प्रत्यंग या एकादश इंद्रियों के स्थान पे जब किसी भी किसी कारण से विकार या दुख का संयोग हो या दुख हो, उसे हम Vyadhi कहते हैं। ठीक है, तो जब शरीर में या देह में या बॉडी के किसी भी पार्ट में या ऑर्गन्स में कोई भी प्रकार, किसी भी कारण से किसी भी प्रकार का कोई दुख हो या विकार उत्पन्न हो रहा है तो हम उसे Vyadhi कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा परिभाषा। इसके अलावा भी दिया गया है आचार्य चरक के द्वारा, इन्होंने कहा है कि तद्र तत्र रसा आदिषु स्थानेषु प्रकुपितानां दोषाणां यस्मिन् स्थाने ये ये व्याधया संभवन्ति। उन्होंने कहा कि जब दोष प्रकोपित होकर धातु, उपधातु अथवा मल मार्गों में जाकर उन्हें दूषित करते हैं तो Vyadhi उत्पन्न होती है। इसके अलावा माधव निदान अध्याय एक में कहा गया है कि तथा विद दोष दूष्य सम्मूर्छना विशेषो ज्वर आदि रूपो Vyadhi तत्काय यश्च रुच्याद्या। मतलब जब किसी भी Vyadhi के लक्षणों की उत्पत्ति का जो मुख्य कारण था वो दोष दोष सम्मूर्छना होती है। दोष दूषियों के साथ संयुक्त होकर ज्वर आदि व्याधियों को उत्पन्न करते हैं। ठीक है, तो वह ऐसी Definition बताई गई है, तो हमको याद रखना है सुश्रुति वाला इनका। ठीक, अब हम देखते हैं मतलब synonyms of vyadhi या पर्याय, Vyadhi ke paryay। तो इसीलिए श्लोक दिया गया है कि आचार्य चरक में निदान स्थान अध्याय एक में कि है कि तत्र व्याधिर आमयो गद आतंकियो आतंको याक्षमा ज्वर विकारो रोग इति इत्यन इत्यन अर्थांतरम। एक बार फिर से बोलता हूँ, तत्र व्याधिर आमयो गद आतंको याक्षमा ज्वरो विकारो रोग इत्यन अर्थांतरम। ठीक, तो आचार्य चरक ने सात पर्याय बताए हैं, मतलब रोग के Vyadhi के सात पर्याय बताए हैं। आचार्य वाग्भट ने भी ये सात बताए हैं। इसके अलावा इन्होंने तीन और बताए हैं, अपने एक्स्ट्रा ऐड किए हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं हम आप आमय। ठीक है, तो आमय वो होते हैं मतलब जो आमय मतलब आमय, तो आम शब्द यहाँ पे आ रहा है, तो आम से हम समझ सकते हैं कि जब रोग की जो उत्पत्ति होती है वो मैक्सिमम केस में आम से होती है। तो ये हो गया आमय। गद, सेकंड है गद। यहाँ पे गद का अर्थात है, अर्थ है वो होता है विष, मतलब जब दूषित त्रिदोष या दूष्य धातुएं जब दूषित दोष दोषों के द्वारा दूषित होती हैं तो उसे हम दूष्य कहते हैं। तो दूषित जो त्रिदोष होते हैं और दूष्य या अग्नि और अग्निदुष्ट होने से Vyadhi उत्पन्न विष के समान हानिकारक होती है। जब त्रिदोष दूषित हो जाते हैं, धातुएं दूषित हो जाती है और अग्नि दुष्ट हो जाती है, तो जो विकार उत्पन्न होता है या जो व्याधि उत्पन्न होती है वो विष के समान हानिकारक होती है, इसलिए हमें पर्याय पर्याय में बताया गया है गध। सेकंड बताया गया है आतंक। तो आतंक मतलब जैसे जो जीवन को कष्टपूर्वक बना दे, मतलब जो जीवन में या लाइफ में कोई परेशानी ला दे उसे हम आतंक कहते हैं। तो वहीं पे आतंक का मतलब यही आया है पर्याय में इसके व्याधि के। सेकंड बताया, चौथा बताया गया यक्षमा। ठीक है, तो, तो जैसे एग्जांपल लिया जिस प्रकार राक्षमा अनेक रोग युक्त होता है, अनेक रोग युक्त होने के कारण विकार को यक्षमा कहते हैं। ठीक है, पांचवा ज्वर। ज्वर में है कि शरीर व मन में संताप उत्पन्न करने वाला ज्वर होता है। ये भी शरीर में कोई कठिनाई या दुख प्रोवाइड करा रहा है। उसके बाद है विकार। तो धातुओं में विषमता होना ही विकार होता है। तो धातुओं में विषमता हो रही है जिससे रोग उत्पन्न हो रहा है और जो कि हमें शरीर में रुजा या दुख उत्पन्न करेगा। सातवां है रोग। वेदना का कारण होने से रोग कहते हैं। ठीक है, जो रोग होता है वो वेदना का कारण होता है। अब अब आचार्य वाग्भट के अकॉर्डिंग देखते हैं तो उन्होंने बताया पापमा, पाप कर्म। यहाँ पापमा मतलब पाप, पाप कर्म से उत्पन्न होने के कारण पापमा कहते हैं। जो भी हम पाप कर्म करते हैं उससे जो व्याधि उत्पन्न होती है उससे भी हम व्याधि का पर्याय ले सकते हैं। इसके बाद बताया गया आबाध, आबाध। ठीक है, तो मतलब जब शरीर व मन को बाधित करने के कारण शरीर व मन की क्रियाएं समय रूप से नहीं हो पाती तो यह अवस्था को हम आभा आबाद कहते हैं। ठीक है, आबाद। ठीक है, मतलब बंधी बधी। और लास्ट है दुख। इसमें कहता है जब आत्मा आत्मा आदि की अप्रसन्नता, मतलब जब आत्मा आदि प्रसन्न नहीं रहती आ, तो हम उसको दुख कहते हैं। और दुख संयोग से ही रोग उत्पन्न होता है या व्याधि उत्पन्न होती है। तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया इसके पर्याय। अब हम देखते हैं रोगों का वर्गीकरण। रोगों का वर्गीकरण एक भेद से रोग दो प्रकार के बताए गए हैं, दुख सामान्यात और रुख सामान्यात। दुख सामान्यात में बताया कि सभी प्रकार की जो व्याधियाँ होती हैं वो दुख सामान्य, उसमें दुख सामान्य रूप से मिलता है। सेकंड बताया गया रुख सामान्यात, इसमें है कि सभी प्रकार के जो भी व्याधियाँ होती है या रोग होते हैं उसमें रुजा सामान्य रूप से मिलती है। मतलब रुजा मतलब दर्द या पेन, सभी प्रकार की व्याधियों में पेन होता है और सभी प्रकार की व्याधियों में दुख होता है। दो भेद से हम देखते हैं, पहला है प्रभाव भेद से। प्रभाव भेद से दो भेद हैं, साध और असाध। साध मतलब जो रोग चिकित्सा करने पर शांत हो जाते हैं, असाध मतलब जो रोग चिकित्सा करने पर शांत नहीं होते। सेकंड है बल भेद से। बल भेद से भी दो है, मृदु और दारुण। मृदु मतलब जो रोग सौम्य स्वभाव के होते हैं, अर्थात जिनके पूर्व रूप या रूप की संख्या अल्प होती है, मतलब कम लक्षणों वाले होते हैं।
दारुण मतलब जो रोग भयंकर स्वरूप वाले होते हैं और जिनके रूप और पूर्व रूपों की संख्या अधिक होती है, मतलब ज़्यादा सिम्टम्स और लक्षण वाले होते हैं। थर्ड है अधिष्ठान भेद से। दो है मनो अधिष्ठान मतलब और शरीर अधिष्ठान। तो मनो अधिष्ठान मतलब जो मन में स्थित हो मानसिक रोग, जैसे रजवतम मानसिक दोष की दृष्टि होने से मानसिक रोग होते हैं। वात पित्त कफ शारीरिक दोषों की दृष्टि होने या दूषित होने से शारीरिक रोग कहलाते हैं या होते हैं। निमित्त भेद से स्वधातु वैषम और आगंतुक वैषम, स्वधातु और आगंतुक। स्वधातु में वैषम में जब हम मिथ्या आहार विहार के सेवन करते हैं या निदान आहार निदान की सेवन करते हैं तो जब दोष दुष्ट होकर रोग उत्पन्न करते हैं उसे हम स्वधातु वैषम कहते हैं। और आगंतुक मतलब जब आघात या कोई कीटाणु जीवाणु मतलब जो बाह्य हेतु हो वो रोग उत्पन्न कर रहा है तो उसे हम आगंतुक बोलते हैं। पांचवा है आशय भेद से। आशय भेद से दो है आमाशय समुत्थ और पक्वाशय समुत्थ। आमाशय समुत्थ में आएगा कि तो आमाशय समुत्थ में जो आमाशय में जो रोग उत्पन्न है, जैसे आमाशय के ऊर्ध्व तथा अधोभाग को आश्रय बनाकर कफज और पित्तज रोग उत्पन्न होते हैं, वो आमाशय समुत्थ हो गए। पक्वाशय समुत्थ में होता है कि जब पक्वाशय को आश्रय बनाकर जो वातज रोग उत्पन्न हो रहे हैं उसे हम पक्वाशय समुत्थ रोग बोलते हैं। ठीक, उसके बाद है हेतु के आधार पर। तो हेतु के आधार पर दो है, आगंतुक और निज। आगंतुज में वही बाहर के कारण से, बाह्य हेतु के कारण से जो रोग उत्पन्न हो रहे हैं उसे हम आगंतुक रोग जैसे अभिघात लगने से। निज रोग में होता है कि जब शरीर के निज मतलब अपने स्वभाव स्वयं से, तो निज शरीर के दोषों की जो विषमता होती है शरीर के अंदर वात पित्त कफ की जो विषमता उसके कारण जो रोग उत्पन्न होते हैं उसे हम निज रोग कहते हैं। सातवां है सामान्यज और नान नानात्मज रोग। सामान्यज रोग में देखते हैं कि सामान्य रोग जो होता है जो वात आदि दोष में किसी भी एक दोष से अथवा दो दोष से के संसर्ग से अथवा तीनों दोष के संसर्ग से या उन्हें हम सामान्य रोग कहते हैं। जब कोई रोग हो रहा है या वो एक एक दोष से उत्पन्न हो रहा है, एक दोष की दृष्टि से, दोनों दोष की दृष्टि से या तीनों दोष की दृष्टि से, उसे हम सामान्य रोग कहते हैं। और नानात्मज रोग में आता है कि जो विकार या जो व्याधि केवल एक दोष से के प्रकोप से उत्पन्न हो रही है उसे हम नानात्मक रोग कहते हैं। जैसे पित्त वात नानात्मक विकार अस्सी विकार होते हैं, वात नानात्मक विकार, पित्त नानात्मक विकार चालीस होते हैं और कफ नानात्मक विकार बीस होते हैं। ठीक है, आठवां है क्रिया भेद से। तो क्रिया भेद से दो भेद हैं, शस्त्र साध्य और स्नेह आदि क्रिया साध्य। शस्त्र साध्य में छेदन, वेधन, लेखन, वे एषण, आहरण आदि कर्मों के द्वारा आदि शस्त्र जैसे जलौका आदि अनुशस्त्रों के द्वारा जिन रो, जब रोगों का उपचार किया जाता है तो उसे हम शस्त्र साध्य रोग कहते हैं, जैसे भगंदर और विद्रधि। स्नेह क्रिया आदि साध्य मतलब जब स्नेहन, स्वेदन, वमन, विरेचन, बस्ती कर्म से ये सारे कर्मों से रोगों का जब उपचार किया जाता है या ट्रीटमेंट किया जाता है तो इसे हम स्नेह आदि क्रिया साध्य रोग कहा कहते हैं। ठीक, अब अंत है ऋतुकालिक अवस्था के अनुसार, मतलब ऋतु के अनुसार। तो प्राकृत रोग और वैकृत रोग। प्राकृत में क्या होता है कि जब दोषों जब दोष जो होते हैं वो ऋतु के अनुसार संचय, प्रकोप या प्रसर आदि उन मतलब आदि उनकी मतलब ऋतु के अनुसार करें तो उसे हम प्राकृत को रोग कहते हैं। और वैकृत रोग में जब प्राकृत रोग के विपरीत, जैसे शरद ऋतु में वात अथवा कफ दोष की प्रकोपित होकर प्रकोपित होकर वातज अथवा कफज रोग उत्पन्न करें, बसंत ऋतु में वात अथवा पित्त प्रकोपित होकर वातज और पित्तज रोग उत्पन्न करे, तो ये वैकृत रोग हो गया। तो मतलब जिस स्वभाव से जिस ऋतु में जिन दोषों का संचय प्रकोप होना है उस ऋतु में ना होकर किसी दूसरे ऋतु में हो रहे हैं तो उसे हम वैकृत बोलेंगे। और जिस ऋतु में स्वभाव से ही जिस ऋतु में संचय प्रकोप और दोषों का प्रशमन होता होना है, अगर वो दोष उसी ऋतु में हो रहे हैं संचय प्रकोप और प्रशमन, तो उसे हम प्राकृत रोग प्राकृत रोग कहेंगे। ठीक, अब हम तीन भेद से देखते हैं। तो तीन भेद से बताएंगे, कारण भेद से पहला है तो निज, आगंतुज और मन। तो निज में क्या होता है, जो वात आदि दोषों से प्रकोप वात आदि दोषों के प्रकोप होने से जो रोग होते हैं उसे हम निज रोग कहते हैं। आगंतुज में आघात मतलब घात, कोई घात जीवाणु संक्रमण से होने वाले जो रोग होते हैं उसे हम आगंतुज रोग कहते हैं। मानस रोग में शोक, लोभ, भय, ईर्ष्या, द्वेष, ये सारे भावों से जो रोग होते हैं उसे हम मानस रोग कहते हैं। ठीक, <coughs> मार्ग भेद से शाखा आश्रित, कोष्ठ आश्रित और मर्मस्थि संधि रोग। तो ये सब हम पढ़ लिए, जो शाख शाखा में उत्पन्न हो रहे, कोष्ठ में उत्पन्न हो रहे हैं और मर्मस्थि संधि गत रोग में हो रहे हैं, तो ये सारे हमने देख ही लिया था पहले चैप्टर में, दोष दूसरे आदि विज्ञान अध्याय में, रोग मार्ग और त्रयो रोग मार्ग में। दोष भेद से देखते हैं तो आग्नेय, सौम्य और वायव्य। ठीक, आग्नेय यहाँ पित्तज के लिए हो गया, सौम्य कफज के लिए हो गया और वायव्य वातज के लिए हो गया। तो वातज, पित्तज, कफज के भेद पे बताया। सुश्रुत सुश्रुतोक्त सुश्रुत उक्त वर्गीकरण। आध्यात्मिक रोग इन्होंने बताया, अधिभौतिक और आदिदैविक। आध्यात्मिक में जैसे आत्मा का अर्थ मन सहित शरीर, अतः मन सहित शरीर में शरीर दोष, वात, पित्त, कफ तथा मानसिक दोष, रस और तम से होने वाले जो रोग होते हैं उसे आध्यात्मिक रोग कहते हैं। अधिभौतिक रोग में क्या होता है कि संघात बल प्रवृत्त रोगों को अधिभौतिक रोग कहते हैं, इन्हें आगंतुक रोग भी कहते हैं। ठीक है, जो आघात लगने से या जीवाणु संक्रमण से होते हैं।
आदि दैविक रोग रोग होता है जब दैवी अर्थात मतलब पूर्व जन्मकृत कर्मों के कारण होने वाले जो रोग होते हैं उसे हम आदि दैविक रोग कहते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं अवस्था भेद से। तो अवस्था भेद से बताया गया प्रति उत्पन्न कर्मज, पूर्व कर्मज और उभयात्मक, दोषज कर, दोषज कर्मज, दोष कर्मज, दृष्ट कर्मज, अदृष्ट कर्म, उभयात्मक। उभयात्मक मतलब यहाँ के दृष्ट कर्म और अदृष्ट कर्म दोनों जिसमें सम्मिलित हो वो उभयात्मक कहते हैं। तो दोषज रोग या प्रति उत्पन्न या दृष्टि कर्मज, तो उसमें क्या होता है, जब शास्त्र में जिस प्रकार आहार विहार का वर्णन बताया गया है, विधान बताया गया है, या जो जन्मांतर जन्मांतर सॉरी ठीक है विधान बताया गया या और जो उसका प्रति प्रतिया परित्याग करने से दोष वैषम के कारण उत्पन्न होने हैं उसे हम दुष्ट पारज और प्रति उत्पन्न कर्मज कहते हैं। जब हम शास्त्र में बताए गए आहार विहार का विधान या आहार विहार का आचरण उस प्रकार नहीं कर रहे हैं और उसका परित्याग करके निदानों का सेवन कर रहे हैं, तो जो रोग उत्पन्न होते हैं उसे हम प्रति उत्पन्न कर्मज कहते हैं या दोषज रोग कहते हैं या दृष्ट कर्मज कहते हैं। अब देखते हैं हम कर्मज, पूर्व कर्मज और अदृष्ट कर्मज। इसमें क्या होता है, जब किसी दृष्ट कारण के बिना जो रोग उत्पन्न हो रहे हैं, मतलब बिना कोई कारण के, मतलब बिना कोई स्पष्ट लक्षण के जो रोग उत्पन्न हो रहे हैं, या जो जन्मांतर में किए अशुभ कर्म के परिपाक का काल उपस्थित होने से उत्पन्न हो रहे हैं, और जो जन जन्मांतर में पूर्व जो पहले जो के मतलब पिछले जन्म में जो अशुभ कर्म किए गए हैं उसके उसके जो परिपाक का, का काल होने के बाद उत्पन्न हो रहे हैं उसे हम कह सकते हैं पूर्व कर्मज, और इसे हम कर्मज या अदृष्ट कर्मज या पूर्व कर्मज रोग कहते हैं। लास्ट है दृष्ट कर्म, लास्ट है दोष कर्मज या उभयात्मक। तो जब कुछ व्याधियां न केवल मिथ्या व्यवहार आहार मिथ्या आहार विहार से अपितु पूर्व जन्मकृत कर्मों के कारण भी उत्पन्न होती हैं, अर्थात दोनों ही कारण से के संकर से उत्पन्न होती हैं, उन्हें हम उभयात्मक या उभयज या दृष्ट अदृष्ट कर्मज या दोष कर्मज कहते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं चार भेद से। निदान भेद से पहले आगंतुज व्याधि, शारीरिक व्याधि, मानसिक व्याधि और स्वाभाविक व्याधि। तो आगंतुज व्याधि में क्या होता है कि जब आगंतुज रोग विषयुक्त इस वायु के स्पर्श से, अग्नि के संयोग से व शस्त्र अभिघात से उत्पन्न होते हैं। शारीरिक में क्या होता है कि शरीर रोग हीन, मिथ्या और अति मात्रा में प्रयुक्त अन्नपान के कारण कुपित हुए वात, पित्त, कफ, रक्त या इनके सन्निपात से उत्पन्न होते हैं। मानसिक व्याधि में मानस मानस रोग क्रोध, शोक, भय, हर्ष, विषाद, ईर्ष्या, काम, लोभ आदि से तथा इच्छा और द्वेष के अनेक भेदों से उत्पन्न होते हैं। स्वाभाविक आदि भूख, प्यास, वृद्धावस्था, निंद्रा आदि स्वाभाविक रोग होते हैं। अब हम देखते हैं साध्य असाध्यता के आधार पर।
तो साध आधार सुख साध, कृच्छ साध या पौरा साध। तो सुख साध ये सारे हम पढ़ लिए जो आसानी से ठीक हो जाए, जो जो रोग ठीक ही ना हो, ठीक है। या आप मतलब जो मेडिसिन या औषध देते देते रहने पे ठीक रहे और औषध देने पे बंद होने पे मतलब रोग फिर उत्पन्न हो जाए, या औषध के बंद करने पर या नहीं देने पर रोग फिर से उत्पन्न हो जाए। और कृच्छ साध मतलब जो कष्टकारी हो, ठीक है। तो ये सारे हो गए। सात भेद से देखते हैं हम। सुश्रुत और वाग्भट ने सात भेद से अलग अलग बताए हैं। आदि बल प्रवृत्त रोग उन्होंने कहा है सहज रोग इसको, जन्म जन्म बल प्रवृत्त गर्भज, दोष बल प्रवृत्त जातज, संघात बल प्रवृत्त पीड़ाज, काल बल प्रवृत्त कालज, दैव बल प्रवृत्त प्रभावज और स्वभाव बल प्रवृत्त स्वभावज। ये ये भी ये है वाग्भट के अनुसार। तो सबसे पहले देखते हैं सहज या आदि बल प्रवृत्त रोग। जब पिता के शुक्र अथवा माता के आर्तव दोष से उत्पन्न होने वाले कुष्ठ व अर्श रोग आदि रोग आदि बल प्रवृत्त कहे जाते हैं, ठीक है। जन्म बल प्रवृत्त में क्या होता है कि जन्म बल प्रवृत्त या गर्भज में, तो गर्भवती माता द्वारा मिथ्या आहार विहार के सेवन से सेवन करने से जो उत्पन्न होने वाली संतति में जो रोग उत्पन्न होते हैं उन्हें हम जन्म बल प्रवृत्त Vyadhi कहते हैं, इसे को हम गर्भज कहते हैं। दोष बल प्रवृत्त या जातज, दोष पर जब व्याधियाँ शारीरिक दोष मतलब वात पित्त कफ आदि के कारण व मानसिक दोष रज और तम के दुष्ट होने से उत्पन्न होती है उसे हम दोष बल प्रवृत्त Vyadhi कहते हैं, ठीक। इसके बाद है हमारा संघात बल प्रवृत्त या पीड़ाज। तो इसमें क्या होता है कि जब प्रहार, पातन या आघात आदि कारणों से उत्पन्न होने के कारण संघात प्रवृत्त Vyadhi या आगंतुज Vyadhi भी हम इसे कहते हैं। काल बल प्रवृत्त या कालज, तो जब ऋतुओं के शीत, उष्ण, वात, वर्षा, आतप, निवात व अंधकार आदि कारणों से जो रोग उत्पन्न होते हैं उसे हम काल बल प्रवृत्त या कालज रोग कहते हैं। दैव बल प्रवृत्त, देव, गुरु, ब्राह्मण आदि के साथ अभिद्रोह करने से अथवा गुरुओं के अभिशाप से उत्पन्न या अथर्ववेद प्रणीत अभिचार मंत्रों के प्रयोग से तथा उपसर्गज अर्थात संक्रामक रोगों से ग्रसित व्यक्तियों का संग करने से उत्पन्न जो Vyadhi होती है उसे हम दैव बल प्रवृत्त या प्रभावज रोग कहते हैं। उसके बाद स्वभाव बल प्रवृत्त या स्वभावज रोग, इसमें क्या स्वभाववश होने वाली क्षुधा मतलब भूख, पिपासा, प्यास, जरा, बुढ़ापा, मृत्यु आदि रोग को स्वभाव बल प्रवृत्त या हम स्वभाव रोग कहते हैं, स्वभावज रोग कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया रोगों का वर्गीकरण, Vyadhi की परिभाषा, Vyadhi ke paryay. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बने रहिए हमारे चैनल के साथ। लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कोई भी डाउट हो तो आप हमें अपना क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।